Hello friends, welcome back to your channel Dunia Di Sair. आज हम बताने जा रहे हैं यूएसए के वीज़ा के रिगार्डिंग जितनी इन्फॉर्मेशन हो सकती है हम आपको बताएंगे, क्योंकि दुनिया दी सैर करते करते भाई सबसे बढ़िया देश है यूएसए, और यूएसए के बारे में अगर बात ना करें तो फिर मुश्किल बात है ना, गलत बात हो जाती है। ओके, तो यूएसए का जो वीज़ा होता है ये ओनली फॉर यूएसए के लिए नहीं होता है, ये 40 और कंट्री है जिनके लिए ये ज़रूरत पड़ती है इसकी। वो जैसे कि फिलीपीन हो गया, जॉर्जिया हो गया, तुर्की हो गया, सिंगापुर हो गया, यूरोप। आप किसी भी देश में जाना है आपको वीज़ा इजी मिलेगा। मान लीजिए अपने यूरोप में जाना है तो आपको यूरोप का वीज़ा बहुत इजी मिलेगा चुटकियों में। और अगर मान लीजिए आपने जॉर्जिया जाना है तो भाई जॉर्जिया का वीज़ा आपको लेने की ज़रूरत ही नहीं है, आपने सिर्फ और सिर्फ यूएसए का वीज़ा वहाँ पे शो कर देना, बिल्कुल फ्री में 30 डे की आपको एंट्री मिल जाएगी। ऐसे ही ये वीज़ा फिलीपीन के लिए काम करता है। तो पूरी दुनिया में 40 ऐसे देश हैं, इंडिया के लिए देश इतने हैं कि भाई हम आपको अगर पूरी की पूरी लिस्ट बताएंगे तो आप फ़ायदा नहीं है उसका, है ना। पर जब आप जैसे जैसे ट्रैवल करेंगे आपको पता चलता जाएगा कि हाँ जी ये वाले मेरे को वीज़ा चाहिए था, ये वाला नहीं चाहिए था, इसके लिए इसकी ज़रूरत है, इसके लिए। जब आप ट्रैवल करने लग जाएंगे। चलिए अभी हम मेन पॉइंट करते हैं यूएसए के ऊपर। अब इंडिया में जो एजेंट लोग होते हैं वो भाई 20-15 लाख रुपए ले लेते हैं आपसे। क्यों भाई उनको देना है 15-20? डायरेक्ट शॉर्टकट करो ना, कोई फ़ायदा नहीं है 15-20 लाख देने का। तो उसका मेन अभी मेरे दिमाग में क्या चल रही है बात कि भाई हम डायरेक्ट काम करने की कोशिश करते हैं। एजेंट को तो 20 लाख देना ही है ना, किस चीज़ का देना भाई 20 लाख? तो फिर क्यों ना हम पहले एक बार ट्राई कर लें। अगर हम ट्राई कर लेंगे तो मेरे ख्याल से थोड़ा सा इजी हो जाएगा, क्योंकि भाई एजेंट को 20 लाख किस चीज़ का देना, 20 लाख बहुत बड़ा होता है, बहुत बड़ी अमाउंट होती है। तो मेरे ख्याल से उसको भी थोड़ी सी प्रैक्टिस करनी दीजिए। अगर हम क्या करते हैं कि भाई डायरेक्ट उसको वीज़ा दे देते हैं, हमारा वीज़ा फ्रेश होता है तो कोई फ़ायदा नहीं है उसका। एजेंट ने तो कोई मथा मारा ही नहीं है, उसने तो कुछ मेहनत ही नहीं की है, क्या किया उसने? तो इसलिए उसको थोड़ी सी मेहनत करने के 20 लाख देंगे। अगर ये वाली आपकी टेक्निक काम नहीं करेगी तो ओके, तो ये वाला वीज़ा होता है H one B H two B. तो ये नॉन immigrant visa होता है। जब आप फॉर्म के ऊपर जाएंगे, ये वाले के ऊपर मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है, आपने इसके ऊपर क्लिक करना है। एक होता है नॉन इमिग्रेंट, एक होता है इमिग्रेंट। आपने नॉन इमिग्रेंट के ऊपर क्लिक करना है टूरिस्ट वीज़ा पे, इस बात को ध्यान में रखिएगा। ओके, तो जो फॉर्म फिल करना है, फॉर्म फिल करने का जो तकनीक है पूरी की पूरी तो मैं आपको नहीं बता सकता, बस ये बता सकता हूँ अभी कि ये वाला फॉर्म है, आपने ये वाला फॉर्म फिल करना है। अगर आप चाहते हैं कि भाई मैं आपकी पूरी की पूरी हेल्प करूं A to Z one by one को पास बैठ के आपके, तो भाई आपको क्या करना पड़ेगा, ये जो बटन है ज्वाइन बटन, आपको क्लिक करना पड़ेगा और ज्वाइन कीजिए चैनल को। और उसके बाद मेरे को अपना कॉन्टैक्ट नंबर दीजिए, मैं आपको आपका पर्सनल नंबर दूंगा अपना खुद का। नहीं तो भाई नॉर्मल नंबर तो मेरा चल ही रहा, वो तो मैं आपकी हेल्प कर ही रहा हूँ, वो नंबर भी मैं बता देता हूँ, नोट कर लीजिएगा।
सतारह चार सौ उन्नीस पचानवे पैंतीस। और ये जो फॉर्म है आपने 90 मिनट में कंप्लीट करना होता है। अगर आप 90 मिनट में ये फॉर्म कंप्लीट नहीं करते तो ऑटोमेटिकली ये शट हो जाता है और आपको दोबारा से ट्राई करना पड़ता है। पर ऐसा नहीं होता है, आपकी ये फाइल सेव हो जाती है, उसके बाद फिर आपको सेकंड अटेम्प्ट करना पड़ता है, कोई मसला नहीं। अगर मान लीजिए बिजली चली जाए आपका फिल करते हुए, या इंटरनेट बंद हो जाए, कुछ भी हो जाए, आप मान लीजिए आपको कोई काम पड़ गया तो ये सेव हो जाता है। आपने इसी को एडिट कर लेना है बाद में आपने जब करना है। और जो फोटो होती है आपकी डायरेक्ट कैमरा से ली जानी चाहिए, ये नहीं है कि आपने फोटो निकलवा ली और उसके बाद उसका प्रिंट निकलवा लिया, प्रिंट निकलवा के आपने स्कैन करवा ली फिर आपने सबमिट करनी है। नहीं, आपने डायरेक्ट कैमरा वालों से, फोटोग्राफर को बोल देना कि भाई मेरे को डायरेक्ट फोटो दे दो, मैंने ये वाली फोटो आगे करनी है। फोटोग्राफर से मेल करवा सकते हो आप अपनी। और इसमें डॉक्यूमेंट्स लगेंगे आपका पासपोर्ट, आपकी ट्रैवल इंटरनरी के आपने वहाँ पे किस देश में जाना है, आपने विनीपेग में उतरना है, न्यूयॉर्क में उतरना है या कहीं भी उतरना है, आपको उसके बारे में नॉलेज होनी चाहिए। उस जगह के अंदर कौन कौन सी चीज़ है वो आपको पता होना चाहिए, इस बात को ध्यान में रखिएगा। और डेट किसको जाना है, सो बेटर रहेगा आपने भाई अराउंड एक या दो महीने बाद की डेट डाल लो। और सबसे बेटर मौसम यही रहता है कि अगर आपने वहाँ पे जाना है तो जून, जुलाई, जनवरी, फरवरी के बाद का प्रोग्राम रखो तो इजी रहेगा, अच्छा रहेगा, क्योंकि तब वहाँ पे बर्फ़ नहीं होती। बर्फ़ में भाई कौन जाता है घूमने के लिए, पर अगर फिर भी आपने बर्फ़ देखनी है तो फरवरी से पहले का थोड़ा सा एक दो महीना, मतलब आप जनवरी तक का रख लो समय, जनवरी से लेके जुलाई अगस्त तक का समय सही होता है। उसके बाद थोड़ा सा बर्फबारी शुरू हो जाती है, फिर कोई फ़ायदा नहीं होता है। और रिज्यूम आपने बना लेना है अपना अच्छा सा, ये नहीं है कि किसी का चिपका देना है, ये काम मत कीजिएगा, जो आपका है ऑनेस्टी। USA visa लेने के लिए एक सबसे बड़ा मूल मंत्र है वो है ऑनेस्टी। अगर आपके पास ऑनेस्टी है तो कोई मुश्किल नहीं है, असलियत जो है आपने वही बतानी है। बैंक की स्टेटमेंट के बारे में बात की जाए तो भाई आपके अकाउंट में चाहे दो लाख है, चाहे तीन लाख है, चाहे पाँच लाख है, पर वो पैसे कहाँ से आए, मेन इंपॉर्टेंट ये बात होती है। अब ये नहीं है कि आपने अपने दोस्त से, चाचा ताया मामा मासड़ से ले लिया दो तीन चार पाँच सात लाख रुपए और वीज़ा अप्लाई कर दिया, ये बात गलत हो जाती है भाई। वो बेवकूफ़ नहीं है, यूएसए है, यूएसए कोई छोटी मोटी चीज़ नहीं है। सो शॉर्टकट इस्तेमाल मत कीजिएगा, थोड़ा सा लॉन्ग वे में चल के देखिएगा। आपकी अकाउंट में सैलरी आनी चाहिए, पहली बात। दूसरी बात, आप अगर सैलरी पे काम नहीं कर रहे तो आपका कोई बिजनेस होना चाहिए। भाई अब सोचने वाली बात है, अब बीस लाख रुपए एजेंट को दे देते हो, पागल कुत्ते ने काटा यार। अब बीस लाख रुपए किसी बिजनेस में इन्वेस्टमेंट कर दो, काम चला तो चला, नहीं चला तो कोई मसला नहीं, प्राइवेट लिमिटेड कंपनी ओपन कर लो। मलेशिया में तो संडेरियन बार हेड कर लो। मलेशिया में जो यूएसए का कंसोल है उसकी मैं इसके ऊपर दे रहा हूँ फोटो, ये आप देख लीजिए। यहाँ पे है जलन तुन रज़ाक में, आपने यहाँ पे जाना है, यहाँ की अपॉइंटमेंट लेनी है। अगर आप मलेशिया में, अगर आप इंडिया में हैं तो आपको वो जो नज़दीक पड़ेगा आपने उसकी अपॉइंटमेंट ले लेनी है। अपॉइंटमेंट दो लेनी है, एक फिंगरप्रिंट के लिए, एक इंटरव्यू के लिए। ये बात को ध्यान में रख लीजिएगा। और सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट एज लाइक आपकी एजुकेशन क्या है वो भी आपने उसके साथ लेके जानी है। अपने फाइल का इतना बड़ा भी, छोटा सा भी नहीं लेके जाना और इतना बड़ा पुलंदा भी नहीं लेके जाना। कई बार इतने पुलंदे वाले भी रिजेक्ट हो जाते हैं। तो इतने डॉक्यूमेंट्स लेके जाने की जरूरत नहीं है। ये जो आप जो डॉक्यूमेंट्स फिल करेंगे इसकी भी पूरी की पूरी प्रिंट आउट लेके जाने की जरूरत नहीं, क्योंकि कंफर्मेशन पेज आपको चाहिए, एक ही चाहिए। यूएसए की एम्बेसी में सिर्फ और सिर्फ ये वाला पेज का एक कंफर्मेशन आएगा, आपको कोड आएगा, वो लेके जाना है और आपने कुछ नहीं लेके जाना। ये नहीं कि पूरी का पूरा आपने फाइल निकाल लिया, ये कितने होते हैं इसके अंदर देख लीजिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, ठीक है ना। ये पूरे के पूरे आपने प्रिंट आउट नहीं निकालने हैं। आपने क्या करना है, सिर्फ और सिर्फ उसका कंफर्मेशन ले जाइए, क्योंकि ये आप जब सबमिट करेंगे तो भाई इमिग्रेशन में तो पहुंच ही जाएगा ना यूएसए की में, तो वो ईजी रहेगा। और अगर आपने एक नवंबर दो हज़ार दस से लेके अब तक पहले भी अप्लाई किया है तो आप वही वाले फार्म को रीशेड्यूल कर सकते हैं। चलिए दूसरी बातों को छोड़ के अब हम बात करते हैं स्टेटमेंट की। तो भाई जो स्टेटमेंट होती है बैंक की, उसके अंदर क्या होता है कि आपको अच्छे से उसको मेंटेन करना होता है। ये नहीं है कि आपने सौ रुपये डाल दिया, सौ रुपये निकाल दिया, सौ रुपये डाल दिया, सौ रुपये निकाल दिए, वो वाली स्टेटमेंट नहीं मानी जाती है। स्टेटमेंट मानी जाती है जिसमें हज़ारों आते हैं। और मलेशिया में कम से कम दो से तीन हज़ार रिंगट आपके पर मंथ आने चाहिए, सेम फिक्स एक सैलरी को। इंडिया में भी सेम है, कम से कम दस बारह पंद्रह हज़ार रुपये आपके अकाउंट में आना चाहिए। और पूरी की पूरी डिटेल ऐसे ही हम आपके लिए बनाते रहेंगे। ये वाली वीडियो मैं लंबी नहीं करना चाहता था, पर फिर भी लंबी हो गई है। ऐसे ही मैं आपको बताता रहूंगा भाई छोटे छोटे टॉपिक, और छोटे छोटे टॉपिक के बात करते करते आपको सारे एक दिन खुद में आपने देख लेना। हम संडे को लाइव होंगे, उसमें भी बात करेंगे यूएसए के बारे में, कनाडा, अमेरिका, इंग्लैंड, कहीं का भी हो सकता है, उसके बारे में बात करेंगे। और अभी के लिए ये वीडियो हम समाप्त कर देते हैं भाई। जितनी हो सकती थी हमने इन्फॉर्मेशन दी, और ज्वाइन जिन्हों भाइयों ने कर लिया है उनको मैं thank you बोलता हूं, और जिन्होंने नहीं किया है उनको मैं कहता हूं भाई आप सपोर्ट करो, हमको आपके सपोर्ट की ज़रूरत है। सो, मिलते हैं फिर एक नए कंटेंट में, नई वीडियो में। Thank you.